आपके अपने जीबन के प्रती एटिट्यूट जैसा होगा, आपको उसका फल भी बैसा ही मिलेगा। धून कर निकालना होगा। जाधता लोग अपने दिन का सुरवादी खुशी से नहीं करती है। आप उन साड़े लोगों के तरह मत बनो। आप उनके तरह बनो। जो पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन्स के साथ ही अपने जिन्देगी को बिताते है। अपने आपको आईने मे सोच को बदल सकते हो, तो फिर आप अपने जीवन को भी बदल सकते हो। आप अपने सोच को कैसे बदलोगे? आपको हमेशा से अपने अंदर positive सोच भर कर रखना होगा. अपने अंदर नया knowledge और development पर गौर करो. आप अगर ये सीख लेंगे कि कैसे आपको खुद को बदलना है, तो फिर आप बैसे ही बदल जाओगे. अपने आपको हमेशा से जादा स आज का दिन बहुत ही अच्छा होगा. और आज कुछ magical होने वाला है. आपके जीवन में जैसे चुनोतिया आएकी, ठिक बैसे ही आपके जीवन से चुनोतिया चली भी जाएकी. आपके जीवन में चुनोतिया आएकी आपको और जादा मजबूत बनाने के लिए. आपके समस ही आपके मजबूत चडित्र बनाएगा आपको अपने सारे पॉब्लेम्स और नेगेटिविटी को खतम करना होगा जब जीबन की रेस में लोग भागने लगते हैं जादाता लोग पहले बार गिरने के बाद ही हाल छोड़ देते हैं क्या आप बाकी में हाल छोड़ दोगे न और आपको जिन्ता दफन कर दे फिर भी आपको अपने जीबन की परपस को याद रखना होगा आपको यह याद रखना होगा कि सब कुछ आप किस लिए कर रहे हो हमेशा से याद रखो आपके पास बस एक ही जीबन है और आपको बस एक ही मौका मिलेगा और इस मौके में ही आपको अपना सब कुछ दे देना होगा आपको इस मौके में ही ये दिखाना होगा कि आप कितना मजबूत हो पूरी दुनिया को ये दिखा दो कि आप अपने जीवन की बाजी नहीं हारोगे आपको फाइट बेक करना ही होगा आपको बाकी में जीवन में wall record तोडने वाला कोई काम करने की जरुरत नहीं है आपको बस अपने जीवन की समस्याव का समाधान धूनना है आप अगर अपने जीवन की समस्याव को धून्डोगे तो फिर आप ये जान जाओगे कि आपके जीवन बाकिय में कितना amazing है आपको सिर्फ अपने चैलेंजिस को हराना होगा आपके जीवन एक मेराथन रेस की तरह है आप अगर एक महान जीवन चाते हो तो फिर आपको बस अपने जीवन की समसाओ का समाधान करना होगा हमेशा से विजेता वो नहीं होता जो हर वाजी जीत जाए कभी-कभी विजेता वो भी होता है जो दूसरों को इंस्पार करे